आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी के बारे में जानेंगे। दोस्तों, ये कहानी है world war one की। चलिए पहले मैं आपको कहानी सुना देता हूँ। World war one की बात करें तो मैं world war one वैसे इस लेक्चर में समझाऊंगा। चार साल तक चला और उसके बाद पांचवें साल में सारी ट्रीटीज एंड ऑल साइन हुए। 1914 से लेकर 1918 तक, ठीक है। 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ, जिसको जुलाई क्राइसिस भी बोला जाता है, और उसके बाद फिर 1918 में खत्म हुआ, नवंबर 1918 में, ठीक है। germany की हार हुई, सेंट्रल पावर्स की हार हुई, ठीक है। तो ये सितंबर 1918 की कहानी है, world war one खत्म होने से जस्ट पहले, दो महीने पहले, दो महीने पहले की कहानी है ये, ठीक है। एक जर्मन soldier बहुत ही घायल अवस्था में henry tandey के सामने आता है, जिनको टी tandey भी बोला जाता था। henry tandey के सामने आता है, बहुत ही घायल, बंदूक तक नहीं उठा पा रहा था। henry tandey के मन में दया भाव आ गई और उस जर्मन soldier को henry tandey ने जाने दिया, ठीक है, नैतिकता के आधार पे। उस जर्मन soldier ने henry tandey का शुक्रिया अदा किया और अपने रास्ते चला गया। लेकिन इस एक इवेंट ने पूरी दुनिया को बदल के रख दिया और एक ऐसे इवेंट को जन्म दिया जो आज तक का सबसे खतरनाक, इतिहास का सबसे खतरनाक इवेंट जाना जाता है, वर्ल्ड वॉर टू। क्योंकि जिस soldier को, जिस सिपाही को henry tandey ने जाने दिया था, उसका नाम था adolf hitler. देख रहे हैं, भागवत गीता का सबसे बड़ा ज्ञान यहां पे आपको दिखेगा। समझ रहे हैं? कभी-कभी ऐसा होता है, इतनी भी महानता ना दिखाओ कि वो आपको ही दिक्कत में डाल दे। तो हम इस कहानी की बात करेंगे। वैसे दोस्तों इस कहानी को बहुत लोगों ने सही नहीं माना है, लेकिन इसको hitler ने भी कंफर्म किया था, ठीक है। जब नेवर चेम्बरलेन गए थे ना hitler के पास, तो उन्होंने एक पेंटिंग देखी थी, ठीक है, जो एक बैटल को दर्शा रही थी, बैटल ऑफ मेंट की। तो उन्होंने बताया कि ये जो पेंटिंग है ये क्या है। तो hitler ने बोला था कि ये इंसान जो है इसने बस मुझे मार ही दिया था, मुझे लगा मैं germany को कभी देख ही नहीं पाऊंगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, मैं बच गया। जब आप वापस जाएं तो आप henry tandey को मेरी तरफ से शुक्रिया कहिएगा। समझ रहे हैं? तो हम इस कहानी की बात करते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। henry tandey की बात करेंगे। वैसे इस, अ, जो मतलब ये बायोग्राफी नहीं है, अ, इस लेक्चर का नाम है the British soldier who did not shoot Hitler, ठीक है। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप StudyIQ की वेबसाइट एंड ऐप से बुक कर सकते हैं। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। एक और चीज़ आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, अ, मैंने वर्ल्ड वॉर टू बहुत ही अच्छे से कवर किया है। मेरे कम से कम 18 से 19 लेक्चर्स हैं। जो वर्ल्ड वॉर टू के लीडर्स थे उन सब की बायोग्राफी कवर की है, राइज ऑफ hitler कवर किया है। सब बायोग्राफी में बहुत सारे लोगों ने देखा, लाखों लाखों लोग देख चुके हैं, तो आप जरूर देखिएगा, उनको रेफर करिएगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
पर्ल हार्बर पे लेक्चर किया, बहुत सारी चीजें। थोड़ा world war one के बारे में जान लेते हैं। देखिए world war one था क्या? World war one बेसिकली होता है ना मोहल्ले में, आपने मोहल्ले में अक्सर देखा होगा, मोहल्ले में छोड़िए, आपके जो दोस्त होते हैं अक्सर क्या होता है, मैटर हो गया यार, अब उनको आपको पता नहीं है कि आप किससे लड़ने जा रहे हैं, बस आपका बहुत ही अच्छा दोस्त है, उसने आपको बताया यार उसने मुझे मारा। अब जिस इंसान ने आपके दोस्त को मारा है उससे तो आपकी कोई दुश्मनी है नहीं, लेकिन क्योंकि आपने दोस्त ने बोल दिया आप सबको लेके जाएंगे और लड़ाई करेंगे। यही था world war one में। यहां पे जो देश एक दूसरे से लड़ रहे थे उनको पता ही नहीं था वो लड़ क्यों रहे हैं, सबके अपने अपने इंटरेस्ट थे, लेकिन उनकी कोई पर्सनली दुश्मनी नहीं थी, समझ रहे हैं। यहां पे सबसे बड़ा इंटरेस्ट था रशिया का, ठीक है, और ऑस्ट्रिया हंगरी का और germany का। बाकी सब तो अपने अपने इंटरेस्ट के लिए तो लड़ ही रहे थे, वर्चस्व के लिए भी लड़ रहे थे, लेकिन क्योंकि इतनी सारी सीक्रेट अलायंसेस साइन की हुई थी उसके लिए लड़ रहे थे, ठीक है। फ्रांस फर्डिनेंड को यहां पे मार दिया गया, जो कि उत्तराधिकारी थे, याद रखिएगा ये इमीडिएट कॉज था, ठीक है। जून 1914 में देखिए ऑस्ट्रिया हंगरी जो है, ये आपको दिख रहा है ना, ये बहुत बड़े एम्पायर, ये 1914 का वर्ड है। ज्यादा जानकारी के लिए दोस्तों आप यूनिफिकेशन ऑफ germany पे मेरा वीडियो देखिएगा, ठीक है। देखिए आप ये देख सकते हैं अफ्रीका में है ना, ये ब्रिटिश एम्पायर। अब आप देखिए ब्रिटिश एम्पायर पूरा कनाडा ब्रिटिश के पास है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और अफ्रीका में देखिए, फिर फ्रेंच एम्पायर एक बहुत बड़ा, ठीक है। अफ्रीका के लिए भी बहुत होड़ मची हुई थी कि अफ्रीका में कितनी ज्यादा कॉलोनीज बन सकती हैं, यहां पे भी एम्पायर घुसे हुए थे, ये भी एक बहुत बड़ा कारण था world war one का। और उसके बाद फिर रशियन एम्पायर तो बहुत बड़ा है ही है, ठीक है। अब दो मिनट में मैं आपको समझा देता हूं कि world war one कैसे शुरू हुआ। देखिए ऑस्ट्रिया हंगरी, ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ठीक है, ऑस्ट्रिया हंगरी, इसके पास था बॉस्निया, है ना। अब बॉस्निया बैकग्राउंड में मैं नहीं जाऊंगा, लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, world war one पे फिर डिस्कशन करना पड़ेगा हम लोगों को। बॉस्निया पे ऑस्ट्रिया हंगरी का कब्जा था, ऑस्ट्रिया हंगरी को बोला, वहां के जो उत्तराधिकारी थे, याद रखिएगा अक्सर फ्रांज फर्डिनेंड को लोग राजकुमार समझ लेते हैं, राजा समझ लेते हैं, बिल्कुल नहीं। फ्रांज फर्डिनेंड के बड़े भाई जोसेफ राजा थे ऑस्ट्रिया हंगरी के, फ्रांज फर्डिनेंड उत्तराधिकारी थे, मतलब जोसेफ के बाद वो बनेंगे। लेकिन राजकुमार चले गए, मतलब जो होने वाले राजकुमार है वो चले गए बॉस्निया, ठीक है। वहां पे उनके ऑफिशियल्स ने बोला बॉस्निया मत जाओ, हमने कब्जा करके रखा हुआ है, वहां पे लोग मार सकते हैं तुमको, माना नहीं। ब्लैक हैंड एक ऑर्गेनाइजेशन थी, सर्बियन ऑर्गेनाइजेशन थी, वहां के जैसे ही जो फ्रांस फर्डिनेंड है वो जैसे ही बॉस्निया पहुंचे, सेराजेवो पहुंचे, तो वहां पे ब्लैक हैंड के ही एक मेंबर ने गोली मार दी इनको और इनकी बीवी को। खत्म, खेल खत्म। अब ऐसा है, ये तो इमीडिएट कॉज था, ठीक है, क्योंकि जैसे ही ऐसा हुआ ऑस्ट्रिया हंगरी का मूड खराब हो गया, भाई उत्तराधिकारी को आप मार दोगे। ऑस्ट्रिया हंगरी ने इन्वेड कर दिया सर्बिया को। अब सर्बिया और रशिया बचपन से भाई भाई, सर्बिया ने रशिया से मदद मांगी, रशिया ने सर्बिया को मदद दे दी। ऑस्ट्रिया हंगरी ने इन्वेड तो कर दिया, लेकिन इससे पहले ऑस्ट्रिया हंगरी को यह पता था हम बिना बैकिंग के कर ही नहीं सकते इन्वेड, क्योंकि अगर हमको किसी स्ट्रॉन्ग एम्पायर की बैकिंग नहीं होगी हम एक दिन में हार जाएंगे। तो ऑस्ट्रिया हंगरी गए germany, germany के पास, काइजर विल्हेम के पास। ऑस्ट्रिया हंगरी ने बोला माई बाप क्या आप हमको सपोर्ट करोगे? काइजर विल्हेम ने बोला अरे ये लो ब्लैंक चेक, जो चाहिए ले लो, अभी इसी वक्त सपोर्ट देते हैं, लड़ो युद्ध, जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, ठीक है। तो यहां पे वही वाला सीन हो गया। ऑस्ट्रिया हंगरी जो है वो उसने सर्बिया पे अटैक कर दिया, बैकिंग किसकी थी? germany की। रशिया सर्बिया को बैक कर रहा था, तो बेसिकली यहां पे युद्ध किसके बीच शुरू हुआ है? Austria Hungary plus Germany, and दूसरी साइड कौन है? रशिया एंड सर्बिया शुरू में। उसके बाद फ्रांस भी इस युद्ध में कूद गया। फ्रांस को germany ने फ्रांस पे अटैक कर दिया था, क्योंकि देखिए germany बीच में है, इधर फ्रांस है इधर रशिया है, बीच में germany सैंडविच हो जाएगा, तो इसीलिए फ्रांस ने अटैक कर दिया। फिर उसके मतलब जब germany ने अटैक किया बेल्जियम के थ्रू, तो फ्रांस भी युद्ध में कूद गया, फिर ब्रिटिश आ गया, फिर अमेरिका आ गया, तो पूरा world war one शुरू हो गया। शुरुआत में germany को जीत मिली, लेकिन अल्टीमेटली 1918 आते आते germany को हार का सामना करना पड़ा। समझ रहे हैं? जब अमेरिका युद्ध में आया, क्योंकि रशिया तो 1917 में बाहर हो गया, देखिए जिसने युद्ध शुरू किया वही बाहर हो गया। होता नहीं है कि जिसने लड़ाई लगवाई वो चुपके से निकल लिया और बाकी लोग लड़ रहे हैं। तो रशिया तो 1917 में बाहर हो गया, रशियन रेवोल्यूशन आ गया, लेकिन बाकी लोग लड़ते रहे। जैसे ही अमेरिका 1917 में कूदा world war one में, germany हार गया, ठीक है। एक साइड तो पूरी दुनिया लड़ रही थी, दूसरी साइड था germany, ऑस्ट्रिया हंगरी और ऑटोमन एम्पायर, ठीक है। और ऑटोमन एम्पायर और रशिया का बचपन से झगड़ा था। एनीवे, अलग टॉपिक। तो ये world war one का संक्षेप में इतिहास था, समझ गए। एलाइड पावर्स ने मिलकर germany को हरा दिया, पूरी तरीके से हरा दिया। एक बार germany हारा, ऑस्ट्रिया हंगरी भी हार गया, ठीक। अब दोस्तों उसके बाद ट्रीटी ऑफ वर्सेल साइन हुई, बहुत सारी treaties, Balfour declaration, Sykes Picot agreement, बहुत सारे नए देश बन गए, ये सब कुछ हुआ। लेकिन इसी दौरान एक स्टोरी चली, हेनरी जेम्स टेंडी, समझ रहे हैं। अब ये कौन थे? 1881 में इनका जन्म हुआ था, ब्रिटेन में जन्मे थे ये, ठीक है। <clears throat> आई एम सॉरी, एक्चुअली अटक गया था मैंने थोड़ा सा गला। तो ब्रिटेन में जन्मे थे ये। तो ये इनके पिताजी भी soldier थे, ये भी soldier थे। बचपन बहुत अच्छा नहीं गुजरा था क्योंकि माताजी का देहांत हो गया, कई बार इनको अनाथालय में जीवन गुजारना पड़ता था, लेकिन कोई बात नहीं।
अब world war one शुरू हो गया, इससे पहले भी ये आर्मी में थे, ठीक है, क्योंकि उस समय या तो किसान बन जाओ या soldier बन जाओ या लेबर बन जाओ, सबसे बढ़िया जॉब, तो ये आगे soldier बन गए, ठीक है। तो इन्होंने साउथ अफ्रीका, क्योंकि साउथ अफ्रीका उस समय ब्रिटेन की कॉलोनी थी, बहुत सारे देश अभी मैंने दिखाया ना आपको, वो साउथ, वो सीधा ब्रिटेन के पास थे, तो ब्रिटेन में भी, मतलब ब्रिटेन की तरफ से साउथ अफ्रीका में भी थे world war one से पहले, ठीक है। फिर world war one शुरू होता है तो बैटल ऑफ इप्रिस लड़ी गई, उसके बाद और बहुत सारी बैटल ऑफ सोम लड़ी गई। इन्होंने बैटल्स में हिस्सा लिया, बैटल में जाते, लड़ाई करते, लोगों को बचाते, सोल्जर्स को बचाते, घायल होते, एडमिट होते हॉस्पिटल में, ठीक होके फिर आते, फिर लड़ते, फिर घायल होते, फिर हॉस्पिटल में जाते, फिर आते लड़ते। तो ऐसा किया था henry tandey ने, और इनकी बहादुरी को बहुत सराहा गया था क्योंकि इनको victoria cross मेडल भी मिला था, बहुत सारे मेडल्स इनको मिले थे, ठीक है, क्योंकि उन्होंने बहुत बढ़िया नेतृत्व दिखाया था और काफी बहादुरी से लड़ाई की थी, समझ गए। तो 26 जुलाई 1918 तक ये बटालियन में थे। अब दोस्तों ये कहानी है Hitler और henry tandey की, ये सितंबर की कहानी है, ठीक है। हुआ क्या कि 28 सितंबर, ठीक है, की बात है, यहां पे अगर बात करते हैं तो फ्रांस के पास मार्कोइन एक गांव है। अब आपको पता ही है, अभी मैंने आपको बताया कि देखिए नवंबर आते आते, मतलब सितंबर आते आते germany जो है वो हार गया था, ठीक है। germany ने बैटल्स लड़ी फ्रांस और बेल्जियम से, तो फ्रांस और बेल्जियम, बेल्जियम के जो germany ने एरिया के ऑक्यूपाई करके रखा हुआ था वो ज्यादातर एलाइड फोर्सेस ने ले लिए थे, ठीक है, तो germany हार गया। तो Hitler की मैंने बायोग्राफी में बताया था कि Hitler जो है वो आर्मी में था, ठीक है। पहले तो Hitler की कहानी भी बड़ी खतरनाक है एक तरीके से, ठीक है। Hitler तो एक आर्टिस्ट बनना चाहता था, ठीक है, Hitler एक आर्टिस्ट बनना चाहता था, लेकिन आर्टिस्ट नहीं बन पाया, ठीक है। अपनी मां से बहुत प्यार करता था, मां का देहांत हो गया, germany आ गया फिर। और जब germany आया तो यहां पे वो germany के लिए लड़ने लगा, क्योंकि वो germany को एक बहुत बड़े एम्पायर के रूप में देखता था, ठीक है, गौरवशाली germany, मौका चाहिए था उसे, आर्मी में था, आर्मी में युद्ध में लड़ रहा था, ठीक है। लेकिन वही है कि सितंबर आते आते germany हारने लगा, और उसके बाद henry tandey जो है वो अपनी कंपनी के साथ जा रहे थे, सामने आता है Hitler, समझ गए, adolf hitler बिल्कुल लाइन ऑफ साइट पे थे, ठीक है। henry tandey ने उठा ली बंदूक, Hitler सामने था, इतना ज्यादा घायल था adolf hitler, बंदूक तक नहीं उठा पा रहा था, बोल तक नहीं पा रहा था, इतना ज्यादा घायल था। henry tandey को दया आ गई और henry tandey ने Hitler को जाने दिया। Hitler ने thank you बोला, उसके बाद Hitler डिसअपियर हो गया, दिखा ही नहीं, इतनी जोर भागा, ठीक है। World war one खत्म हो गया। अब ये कहानी जो है इस पे बाकायदा एक पेंटिंग बनाई गई, ठीक है, एक पेंटिंग बनाई यहाँ पे फॉर्चुना, बड़ा अजीब सा नाम है दोस्तों, फॉर्चुना मोन्टेनिया से, मोन्टेनिया ने पेंटिंग बनाई, इसी तरीके का नाम है, नाम बड़ा खतरनाक है, मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूं। तो ये जो पेंटिंग थी, ठीक है, इसमें यह दिखा रहा था कि henry tandey जो है वो एक soldier को, घायल soldier को लेके जा रहे हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे दोस्तों ये फिर कहानी उठने लगी। Hitler को, Hitler ने एक आर्टिकल देखा न्यूज़पेपर में, ठीक है, और वो फिर पहचान गया कि ये तो वही इंसान है जिसने मुझे छोड़ा था। फिर उसके बाद नेवर चैम्बरलेन, नेवर चैम्बरलेन जो कि ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर थे, आपको पता ही है कि Hitler ने 1938 आते आते अपनी आर्मी को पूरा रीऑर्गेनाइज कर लिया था। तो जब नेवर चैम्बरलेन germany गए थे, germany बेवेरिया में, बहुत ही खूबसूरत बेवेरिया में बहुत बड़ा पैलेस था, मतलब बड़ी हवेली टाइप की थी, वहाँ पे पहाड़ों पे घर बना के रखा हुआ था Hitler में, छुट्टियाँ मनाने जाता था। तो नेवर चैम्बरलेन को वहाँ पे ले गया, तो वहाँ पे एक पेंटिंग थी, जैसा अभी मैंने शुरू में आपको बताया था। तो Hitler से पूछा कि ये पेंटिंग क्या है, तो उन्होंने बताया मतलब ये तो आपको दिखा रहा है। और एक तो Hitler ने बोला कि इस इंसान ने अगर मुझे मार दिया होता तो आज मैं यहाँ पे नहीं होता। ये इंसान जो है बस मुझे मारने आ ही गया था, बहुत ही क्लोज था मुझे मारने के लिए, लेकिन एंड टाइम पे इसने अपना मन बदल लिया। मुझे लगा कि मैं germany को कभी देख ही नहीं पाऊँगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो जब आप वापस जाइए, नेवर चैम्बरलेन से बोला, जब आप वापस जाइए तो आप इसको मेरा शुक्रिया अदा करिएगा। फिर उसके बाद जब henry tandey से पूछा गया तो उन्होंने बोला कि मैंने एम तो लिया था लेकिन मैं मार नहीं सका उसे, क्योंकि वो बहुत ज्यादा घायल था, तो इसीलिए मैंने उसको जाने दिया। आप समझ रहे हैं? तो ये चीज है। अब उसके बाद Hitler जो था वो लैंस कॉर्पोरल था, ठीक है। फिर हम ये देखते हैं कि Hitler ने कॉपी तो दिखाई मैटेनिया की पेंटिंग की, ठीक है, लेकिन इस पे दोस्तों बहुत ही ज्यादा डाउट है, है ना। बहुत सारे ऑफिसर ने इस पे सवाल खड़े किए कि it is next to impossible, क्योंकि Hitler, Hitler और ये tandey जो है वो उनकी कंपनी मिल ही नहीं सकती, क्योंकि ये ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे थे। ये 50 किलोमीटर 80 किलोमीटर नॉर्थ में था Hitler, तो ये तो इंसिडेंट बहुत लेट होना था, लेकिन 28 सितंबर को कैसे हो गया, ठीक है। और उसके बाद इसका कोई एविडेंस नहीं है दोस्तों, कोई क्लियर एविडेंस नहीं है, ठीक है। है तो होता है ना कि कोई लिखित रिकॉर्ड हो या किसी ने देखा हो, ये भी अभी तक पता नहीं चल पाई, ये सिर्फ टेस्टिमनी पे बेस्ड है, है ना। फिर नेवल चैम्बरलेन से बोला गया कि आप फोन करें, तो फोन करके नेवर चैम्बरलेन से, ऐसी भी कहानी है कि नेवर चैम्बरलेन ने फिर इसके बाद henry tandey को बताया, तो फोन तो उस समय इतना ज्यादा उसका प्रचलन था नहीं, ठीक है। दूसरी बात, नेवर चैम्बरलेन के पास इतना टाइम तो होगा नहीं कि वो बैठ के सब देखे, लेकिन दोस्तों ये Hitler ने तो कंफर्म किया है ना, Hitler को तुरंत याद आ गया, तो ये चीज थी, समझ गए। फिर इसके बाद अगर henry tandey की बात करें तो इनको जॉब्स मिली, ये मिलिट्री में ही रहे और फिर पुलिस सार्जेंट भी बने। अब देखिए 1940 में जब वॉर शुरू हो गया तो इनके घर को लुफ्तवाफ ने बर्बाद कर दिया था। लुफ्तवाफ जो है वो एयरफोर्स थी germany की, ठीक है, तो लुफ्तवाफ ने बर्बाद कर दिया था। तो henry tandey ने Hitler की जान बचाई। ज्यादातर लोगों का मानना है, इनफैक्ट ये जब कंफर्म ही हो गया है, Hitler ने भी कंफर्म किया, तो ये मानना है कि ये कहानी जो है वो सही है, है ना, ज्यादातर। लेकिन इस पे अभी भी डाउट्स उठते हैं क्योंकि कोई क्लियर रिकॉर्ड नहीं है, है ना।
तो आ, क्या हुआ कि इनकी लुफ्तवाफ, ये Hitler की लुफ्तवाफ ने ये जो Henry Tandey इनके घर को बर्बाद कर दिया, है ना। अब जिसकी जान बचाई उसी ने ही इसके घर को बर्बाद कर दिया। तो यहां पे Henry Tandey ने बोला था कि अगर मुझे पता होता कि ये ऐसा हो जाएगा और इतने लोगों की जान लेगा, अगर मुझे ये बात पता होती तो मैं इसको वहीं मार देता, और मैं तो भगवान से सॉरी बोलना, माफी मांगना चाहता हूं कि मैंने इसको जाने दिया। आप समझ रहे हैं, ये Henry Tandey ने बाद में बोला जब Hitler ने हालत खराब कर दी थी यहां पे, और अल्टीमेटली Hitler को फिर हार का सामना करना पड़ा। भैया जैसा करोगे वैसा भरोगे, Hitler ने तो इतने लोगों को मारा, समझ रहे हैं। तो अब ऐसा है कि यहां पे Henry Tandey से भी जब बाद में पूछा गया तो Henry Tandey भी थोड़े हिचकिचाते हुए नजर आए। Henry Tandey ने शुरू में तो बोला कि हाँ ये वही था, लेकिन बाद में Henry Tandey ने बोला कि मैं इसको कंफर्म नहीं कर सकता कि ये Hitler था या कोई और था, ठीक है, क्योंकि Hitler उस समय इतना फेमस हो गया था पूरी दुनिया में तो लोग उससे जुड़ नहीं चाहते थे, है ना। तो Henry Tandey ने भी बोला कि पूरी तरीके से क्लियर नहीं है कि जिस घायल आदमी को मैंने जाने दिया वो Hitler था या फिर कोई और, लेकिन ज्यादातर लोगों का मानना है कि ये कहानी सच है। समझ गए? तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज मैं पढ़ रहा था, तो मैंने सोचा कि आपके सामने लेके आऊं। बीबीसी का एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा था, ठीक है, क्योंकि ब्रिटिश हीरो हैं, वहां पे ब्रिटिश में इनको बहुत ग्लोरीफाई किया जाता है, ठीक है, तो बीबीसी तो इनको ग्लोरीफाई करेगा ही। तो वहां पे मैं आर्टिकल पढ़ रहा था, तो मैंने सोचा कि आपको पता होनी चाहिए। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.